निरने लिया है कि हमारे जो contractual employees हैं जो 3 साल 31 मार्च या 30 स्टमबर को पूरे करते हैं उनकी services को regular कर दिया जाए इसी प्रकार से जो part time हमारे करमचारी है जो 8 साल की service जो है वो continuous 31 मार्च 2021 को पूरी कर चुके हैं या 30 स्टमबर 2021 को जो है वो करेंगे उनको daily wages में convert कर दिया जाए और इसी प्रकार से जो daily और contingent workers हैं जो 5 साल की service 31 मार्च 2021 को पूरी करेंगे या 30 स्टमबर 2021 को पूरी करेंगे उनको भी जो different departments में available vacant seats होंगी उसके against जो है उनको भी regularize जो है वो कर दिया जाए मंत्रि मन्नल ने बाली चौकी में एक entrepreneurship development and innovation center ये खोला है ये पहले खोल दिया गया है लेकिन इसमें staff जो है वो लगाने के लिए 19 पद technical और ministerial staff के वो स्रिजित करने को मंसूरी दी है इसी प्रकार से इनांस्मेंट के मुताबिक आज गौर्मेंट इंडस्टियर ट्रेनिंग इंस्टूट आइटी आई जो है वो खोलने को मंजूरी प्रदान की है और इसके साथ ही साथ उस इंस्टूट में 26 पद जो विभिन कैटेगरीस के हैं उनको भी स्रिजित करने के निरने का जो है वो निरने लेकर के आदेश पारित किये हैं मंत्री मंदल ने जो है वो मानिय मुख्यमंत्री जी को मंत्री मंदल के स्दस्यों ने और मानिय मुख्यमंत्री जी ने अपना एक मास का वेतन मुख्यमंत्री जी ने वो सभी चेक सभी मंत्रियों के और अपना भी जो है वो वेतन का जो है एक मास का वो मुख्य सचेप श्री अनिल खाची जी को जो है वो हैंड़ोवर किया यह उसी द्रिष्टी से के मंत्री मंदल जो है वो लीड ले इस बात में भी बाकी लोगों की जो है वो जो हमारे विधायक हैं उनसे हम सबसे बात करेंगे और वो भी इसमें कंट्रिब्यूट करें उसके लिए चाहे किसी भी द्र के विधायक हैं उनसे बातचीत करके जो है वो इसका निरने जो है वो अलग से जो है लिये जाएगा